नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Devbhoomi Career Point पर। आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो देखिए, फाइनली उत्तराखंड डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक का रिजल्ट जारी हो चुका है। आप सभी को पता है जून में इसका एग्जाम हुआ था, इसमें वेरियस पोस्ट थी, जैसे कि क्लर्क कम कैशियर की पोस्ट थी, junior branch manager, senior branch manager, तो ऐसे पदों के लिए भर्ती हुई थी। और इसका अंतिम चयन परिणाम यानी कि अलॉटमेंट जो लिस्ट होती है उसको यहाँ पर जारी कर दिया गया है। इसके साथ साथ जो Uttarakhand cooperative institutional service board है उसने यह भी बताया कि बहुत से पदों की जो वैकेंसी है वो खाली रह गई है, ठीक है, क्योंकि उसमें एलिजिबल कैंडिडेट नहीं मिल पाए। और साथ ही रिजल्ट के साथ साथ इन्होंने कट ऑफ को भी जारी किया कि किस पोस्ट पर जो कट ऑफ थी क्या रही थी। और यहाँ पे जो रिजल्ट आपके सामने वो है क्लर्क कम कैशियर का रिजल्ट। सबसे पहले तो जितने भी अभ्यर्थी चयनित हुए हैं उन सभी को Devbhoomi Career Point की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। आप अपने जीवन में ऐसे ही आगे बढ़ते रहें और जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाए तो आप लोग मेहनत करते रहो भाई, एक ना एक दिन ऐसे ही फाइनल लिस्ट में आपका नाम भी ज़रूर होगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये तो आपका रिजल्ट है भाई, आपका फाइनल अलॉटमेंट डेटा आप देख सकते हैं क्लर्क कम कैशियर का, ठीक है, ग्रुप सी की पोस्ट है। एंड इसमें आप देख सकते हैं टोटल जो है हमारे सेलेक्टेड कैंडिडेट, इसमें 162 के आसपास आई थिंक वैकेंसी थी, ठीक है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ एक बार नोट इसका। तो देखिए यहाँ पे आयोग जो है हमारा, जो यहाँ पर हमारा कोऑपरेटिव इंस्टीट्यूट है वो बताता है कि आईबीपीएस ने 11 जिला सहकारी बैंकों में कनिष्ठ लिपिक एक सौ बासठ में से एक सौ चौवन पद पर, कनिष्ठ शाखा प्रबंधक चौवन पदों में से 10 पदों पर। देखिए जो हमारा जूनियर ब्रांच मैनेजर है ना, इसमें 54 पदों के सापेक्ष केवल 10 ही लोग सेलेक्ट हुए हैं। क्लर्क में एक सौ बासठ में से एक सौ चौवन लोगों का सिलेक्शन हुआ है, यानी कि कुछ पद इसमें खाली रह गए हैं। उसके अलावा वरिष्ठ शाखा प्रबंधक यानी कि सीनियर ब्रांच मैनेजर के 9 पदों में से 9 अभ्यर्थी और बाकी सभी मैनेजर के 2 पद, इतने पदों पर अभ्यर्थी नहीं मिले हैं, नीचे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के कुछ वैकेंसी रह गई है। और बाकी ये बोला गया है, जो हमारा इंस्टीट्यूट है कोऑपरेटिव इंस्टीट्यूट, इसने ये बोला है कि जितने भी पदों पर वैकेंसी रह गई है इन पदों के लिए अगले 3-4 महीने में फिर से एक नए सिरे से यहाँ पर एग्जाम करवाया जाएगा, ठीक है। इन्होंने वेटिंग वगैरह का कोई जिक्र इसमें नहीं किया।